तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? मैं आ गया हूँ वापस बहुत सारे LEAKS के साथ iPhone twelve Pro के। तो बने रहिए वीडियो में, बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। नहीं, अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है iPhone twelve Pro वाली तो वो भी जाके देख लो, क्योंकि उसमें मैंने सारे LEAKS दिखा दिए हैं आपको जो तब तक के लिए थे, और अब जो न्यू LEAKS आए हैं मैं उनके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो पहले आप वो वीडियो जाके देख लो, और नहीं देखना तो कोई बात नहीं, चलो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि इस बार का नॉच जो है वो छोटा होने वाला है। तो दोस्तों ये चीज़ कन्फर्म हो चुकी है कि अब ये नॉच और भी ज़्यादा छोटा होने वाला है। आप इस पिक में देख सकते हो कि जो लास्ट डिज़ाइन मैंने आपको दिखाया था उसमें नॉच फिर भी थोड़ा सा बड़ा ही था, बट इस बार आपको जो ये अपडेटेड डिज़ाइन है इसमें आपको नॉच और भी ज़्यादा छोटा देखने को मिलेगा, जो कि दिखने में बहुत ही कूल लगता है। आजकल तो वैसे हाई एंड फ़ोन्स जितने भी हैं उसमें आपको नॉच देखने को ही नहीं मिलता है, बट एप्पल ही एक ऐसा फ़ोन है जिसमें आप एक लाख के आसपास का अमाउंट देते हो उसके बाद भी आपको नॉच वाला डिस्प्ले देखने को मिलता है। ये बहुत अच्छी बात है कि एप्पल अपनी तरफ से प्रिपेयर कर रहा है उस नॉच को हटाने का, और इस बार iPhone twelve Pro में आपको ये नॉच बहुत ही छोटा देखने को मिलेगा। और दोस्तों एक और बहुत बड़ा अपडेट देखने को मिला है अभी नए LEAKS जो आए हैं उसमें। और दोस्तों जो नेक्स्ट अपडेट है वो है आईफोन साइलेंट बटन को लेके। दोस्तों एप्पल आई डिजाइनर ने ये फोटो रिलीज की है अपने ट्विटर पे। अभी तक जो हमको साइलेंट स्विच मिलता था वो हॉरिजॉन्टल मिलता था, बट अब हमको वर्टिकल मिलेगा और वो दिखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। और इसके अलावा जो दोस्तों जो बॉक्सी डिज़ाइन है वो भी कंफर्म होता जा रहा है। जो भी न्यू LEAKS आ रहे हैं उसमें हमको पता चल रहा है कि हाँ अब हमको आईफोन ट्वेल्व की जो प्रो सीरीज़ है उसमें शायद हमको बॉक्सी डिज़ाइन देखने को मिलेगा, और उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि जो आईफोन फाइव का लुक है, जो आईफोन फोर का लुक है, जो फ्लैट बॉक्सी डिज़ाइन, वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो काश ऐसा हो जाए और वो डिज़ाइन वापस आ जाए। और दोस्तों जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, इस बार वो चीज़ और भी ज़्यादा कंफर्म हो गई है कि iOS fourteen में आपको विजेट्स हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगे, क्योंकि इसके LEAKS बहुत सारे मिल रहे हैं, बहुत अलग अलग जगहों से आ रहे हैं। हालांकि मैक्स बेनविच ने कहा है कि आपको इतना ज़्यादा एक्साइटेड नहीं होना चाहिए। ये जो पिक्स रिलीज़ हुई हैं ये iPhone twelve Pro का डिज़ाइन हो सकता है, बट ये एप्पल ने रिलीज़ नहीं की है, तो मे बी आपको इससे कुछ हटके डिज़ाइन देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से लगभग नब्बे परसेंट आपको यही सेम डिज़ाइन देखने को मिलेगा, शॉर्ट नॉच और यही iOS fourteen देखने को मिलेगा, क्योंकि हर साल ऐसा ही होता आ रहा है और हर साल हमको नए नए LEAKS देखने को मिलते हैं। और ऑलमोस्ट नब्बे परसेंट जो LEAKS होते हैं वो एक्चुअली आईफोन के ही होते हैं। आईफोन टेन एस के रिलीज़ होने के तुरंत बाद ही हमको आईफोन इलेवन प्रो के LEAKS मिलना चालू हो गए थे, तीन कैमरास वाले LEAKS मिलना चालू हो गए थे, और रिलीज़ डेट आते आते हमको लगभग हंड्रेड परसेंट LEAKS मिल चुके थे आईफोन इलेवन प्रो के।
तो दोस्तों हो सकता है और प्रोबेबली ये iOS fourteen में हमको देखने को मिलेगा विजेट वाला फीचर। दोस्तों अगर बात करें फ़ोन की लॉन्चिंग की, तो फ़ोन का लॉन्च जो है वो दिसंबर में शिफ्ट हो चुका है। आपको दिसंबर से पहले iPhone twelve Pro देखने को नहीं मिलेगा, ये कंफर्म हो चुका है। और दोस्तों अब बात करते हैं iphone nine या iPhone S E two के लॉन्च की। तो दोस्तों अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा हुआ है तो आपको पता है कि उसका नाम iPhone S E twenty twenty है। अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर इधर आई बटन में क्लिक करके वो वीडियो देख लो, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला हुआ वो वीडियो देख लो। उस वीडियो में मैंने iPhone S E के डिज़ाइन, iPhone S E के स्टोरेज ऑप्शंस और iPhone S E के जो कलर वेरिएंट्स है और सब कुछ मैंने उसमें बताया, तो आप वो वीडियो इधर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हो। तो दोस्तों बैक टू the topic, अब मैं आपको बताता हूँ iPhone S E twenty twenty की जो रिलीज डेट है वो प्रोबेबली फिफ्टीन अप्रैल हो सकती है, क्योंकि अगर आप अभी यू एस में हो और वहाँ से अगर आप अभी आईफोन एट ऑर्डर करते हो तो उसकी जो शिपिंग डेट है वो फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल से शिफ्ट कर दी गई है सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल को। तो दोस्तों ये पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं कि आपको पंद्रह तारीख को iPhone S E twenty twenty की लॉन्चिंग देखने को मिल सकती है। हाँ, इसके लिए कोई अलग से इवेंट नहीं होगा कोरोना वायरस के चलते, बट आपको ये एप्पल की ऑफिशियल वेबसाइट में देखने को मिल जाएगी, जैसा कि अभी अभी मैकबुक प्रो और आईपैड प्रो लॉन्च हुआ ट्वेंटी ट्वेंटी में। तो दोस्तों ये थे आज के अपडेट्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please hit that like button. इधर ऊपर आई बटन में क्लिक करके आप iPhone twelve Pro के पूरे LEAKS देख सकते हो। दोस्तों ऐसे ही एप्पल अपडेट्स के लिए मेरे साथ बने रहो, मेरा चैनल सब्सक्राइब करो, हिट the bell icon, ताकि मैं नेक्स्ट टाइम जब भी वीडियो डालूँ तो आपके पास वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।